Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा के एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर नाइन है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं then पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी किया कीजिए। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था ली King बनने के बाद कुछ ज़्यादा ही काम कर रहा था, जिस वजह से हाना को ही जाना पड़ता है मैनेजर के पास दो घंटे मांगने के लिए, जो कि उसने ली के लिए मांगे थे। खैर इधर ली काफ़ी परेशान होकर बैठा था, तभी सीक्योंग उसके पास आता है। ली बोलता है चलो ऑफिसर्स के साथ मीटिंग है। तभी सीक्योंग बोलता है नहीं वो कैंसिल हो गई है, पर कुछ और है। वहीं दूसरी तरफ हाना को दिखाया जाता है जो कि ली की मनपसंद का खाना वगैरह सारी चीज़ें रेडी करके रखी हुई थी, और तो और वो ड्रामा देख करके क्यूट बनने की एक्टिंग भी करने लगी थी। उसे याद आता है ली ने उससे कहा था मुझे वो लड़कियां पसंद हैं जो मेरे आगे पीछे I love you ओपा करके घूमती रहती हैं। इधर हाना ओपा ओपा बुलाने की प्रैक्टिस कर ही रही थी, तभी ली रूम के अंदर एंटर हो जाता है और हाना से कहता है तुम्हें मुझसे बात करनी है। हाना बहुत क्यूटली बोलती है नहीं पहले आप थोड़ा रेस्ट ले लीजिए। ली बोलता है मैं बहुत बिजी हूँ, वैसे तुम्हें क्या हुआ है, ये सब कुछ क्यों कर रही हो? हाना बोलती है मैंने परमिशन ली है तो आप थोड़ा रेस्ट ले लीजिए ओपा। अब ये सुनने के बाद ली को तो कानों पे यकीन नहीं हो रहा था। वो हाना से बोलता है क्या तुमने अभी अभी मुझे ओपा बुलाया, अब बस भी कर दो और कितना डराओगी मुझे। हाना शर्मिंदा होकर वहीं बैठ जाती है और उसके बाद ली हंस के कहने लगता है ज़रूर तुमने सबकी प्रैक्टिस की है। हाना कहती है बिल्कुल भी नहीं, ये तो मेरे दिल से आया है, वैसे मैं आपकी नंबर वन फ़ैन हूँ। अब तो ली को पक्का यकीन हो जाता है ये एक्टिंग ही कर रही है। ऊपर से हाना ने जो डायलॉग लर्न किए थे वो उसे वो भी सुनाने लगती है। ली की तो हंसी छूटने लगती है। कहता है ज़रूर तुमने कोई ड्रामा देख करके स्क्रिप्ट रेडी की है। ली मजाक बनाना बंद नहीं कर रहा था तो हाना कहती है ठीक है जाओ, पूरी रात जा करके तुम अपनी फाइल ही पढ़ते रहो। अब ली उसके पास जा करके कहता है नहीं नहीं बहुत मज़ा आया, एक और बार करके दिखाओ। हाना कहती है मैंने ये मज़े के लिए नहीं किया था, मैं बस तुम्हें सपोर्ट करना चाहती थी। ली कहता है हो रहा हूँ ना मैं बहुत सपोर्ट, अब जाओ जा करके एक और बार करके दिखाओ। वैसे मैं कह सकता हूँ तुम भले ही बाकी लड़कियों की तरह हॉट एंड ब्यूटीफुल नहीं दिखती हो, पर तुम मजाक बहुत ही अच्छा कर लेती हो। हाना प्लीज़ एक और बार करके दिखाओ। हाना भी रेडी हो जाती है और उससे कहती है पहले तुम कसम खाओ कि तुम हंसोगे नहीं। ली कहता है I swear मैं बिल्कुल भी नहीं हंसूंगा। अब हाना जाती है और उसके बाद पता नहीं पप्पी डांस करने लगती है। उसने पप्पी डांस के लिए कॉस्ट्यूम भी पहनी थी और उसका पप्पी डांस इतना फनी था कि ली कितनी भी कोशिश कर ले रोकने की, लेकिन वो हंस नहीं लगता है। अब हाना शर्मिंदा होकर छुपने लगती है। तभी ली उससे कहता है हाना तुम बहुत ही ज़्यादा फनी हो और तुमने ये कॉस्ट्यूम कहाँ से सिलवाई है। खैर ली यहाँ पे हाना की वजह से खुल के हंसने लगा था। वहीं अब ली हाना से बोलता है ड्रिंक करने के बाद उसे अब नींद आ रही है इसलिए उसे सोना है। हाना बोलती है तुम्हारे पास सिर्फ तीस मिनट है, उसके बाद तुम्हें काम करने के लिए जाना होगा। तो ली बोलता है हाना तुम उन लोगों को डरा सकती हो, प्लीज़ उन्हें डरा करके कह दो कि थोड़ा और टाइम दे दें। तभी हाना बोलती है मैं तुम्हें थोड़ी देर में उठा दूंगी। तो ली उसे अपनी तरफ खींच लेता है। हाना बोलती है ये क्या कर रहे हो? तो ली बोलता है मैं तुम्हारा फ्यूचर हस्बैंड हूँ और साथ में King भी। हाना कहती है लेकिन हमारे नॉर्थ में ऐसा कुछ भी नहीं चलता है। ली कहता है ठीक है फिर मुझे सेकंड वाइफ लानी पड़ेगी। हाना कहती है तुम ऐसी बातें कैसे कर सकते हो? ली बात बदल के कहता है हाना तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ है? वो उसे अपने पास बिठा करके कहता है तुम्हारा चेहरा बहुत थका हुआ लग रहा है। तभी हाना मिरर में देख के कहती है मैं तो डेली क्रीम लगा रही थी और King ने भी कहा था मेरा चेहरा बहुत अच्छा दिखने लगा है।
तो ली कहता है, मैंने कब कहा? हाना शांत हो जाती है। ली कहता है, मतलब भाई ने कहा था। वो कहते हैं उसकी बातों का विश्वास मत किया करो, वो झूठ बोलने में नंबर वन है। हाना कहती है बिल्कुल भी नहीं, उन्होंने अपनी फ़ोटो भेजी थी। ली कहता है कौन सी फ़ोटो? हाना कहती है जिस दिन उनकी डेथ हुई थी उस दिन। उन्होंने कहा था उन्होंने तुम्हें भी वो फ़ोटो भेजी है। ली कहता है उसने मैसेज भेजा था पर मैंने बिना देखे ही डिलीट कर दिया। हाना कहती है कोई बात नहीं, मैं दिखा देती हूँ। अब फोटो देखने के बाद ली इमोशनल होकर अजीब अजीब बातें करने लगा था तो हाना वहाँ से जाने लगती है, लेकिन ली हाना को रोक करके कहता है उस दिन मैंने उसका फ़ोन रख दिया था, वो मुझसे बात कर रहा था और फिर भी मैंने फ़ोन रख दिया। वो उसका लास्ट कॉल था, फिर भी मैंने रख दिया। अब यहाँ पे ली काफ़ी फूट फूट के रोने लगता है और हाना उसे संभालने लगती है। ली उसके गले मिलके काफ़ी ज़्यादा रो रहा था और इसके बाद का सीन दिखाया जाता है हमें, ये दोनों साथ में ही सो गए थे। अब हाना उठती है लेकिन ली अभी भी सोया हुआ था। इधर मैनेजर को पता चलता है किंग ने और दो घंटे मांगे थे लेकिन उसके बाद भी वो वापस नहीं आए हैं। तो वो हाना के पास पहुंचते हैं और हाना से कहते हैं अगर किंग रुकना चाह रहे थे तो तुम्हें उन्हें वापस भेजना चाहिए था। हाना बोलती है किंग की कोई गलती नहीं है, मैंने ही उन्हें रुकने के लिए कहा था। अब मैनेजर कुछ नहीं बोल पाते, वो आकर के बैठते ही हैं तभी उन्हें जॉन का कॉल आ जाता है। जॉन बोलता है और कैसे हैं आप, मैं आपके किंग से मिलना चाहता हूँ, इसलिए कोरिया वापस आ रहा हूँ। अब क्या आप दोबारा मुझे धक्के मार के निकालने की हिम्मत करना चाहते हैं? वहीं मैनेजर ली को बताते हैं कि उसे जॉन से मिलना है, वो क्लब एम का प्रेसिडेंट है जो कि एक रिजॉर्ट कंपनी है। यहाँ पे मैनेजर ने ली को कुछ भी साफ साफ नहीं बताया था कि जॉन कितना डेंजरस पर्सन है और वो क्या क्या काम करता है। कह रहा था उसके पास वैसे ही टाइम नहीं है, अब ये जॉन कौन आ गया है। तो मैनेजर बोलते हैं वो बहुत पैसे वाला इंसान है, इसलिए उससे मिलना तो पड़ेगा ही। अब यहाँ पे जॉन की एंट्री दिखाई जाती है, ये तो वैसे ही बावला है और बावले वाली हरकतें ही कर रहा था। खैर ली इससे हंस कर के हाथ मिलाने की कोशिश करता है पर जॉन तो ऐसे मिल रहा था जैसे इससे भोला इंसान कोई और है ही नहीं। वो कहता है दोबारा मिल करके काफ़ी अच्छा लगा किंग। ली कहता है कि हम पहले भी मिल चुके हैं। जॉन कहता है आपको याद नहीं है, वैसे भी बीस साल हो गए हैं, याद करना मुश्किल होगा। तभी जॉन किंग की फ़ोटो की तरफ देख करके रोने लगता है, कहता है बहुत बुरा हुआ। कहता है कि आप किंग के क्लोज थे। तो जॉन बोलता है हाँ, उन्हें मेरा मैजिक देखना बहुत पसंद था। ये मोटा ऐसे रो रहा था जैसे सबसे ज़्यादा दुख तो इसे ही हो। खैर अब जॉन खाना खाते टाइम ली से बोलता है एक डिश को देख करके, ये डिश तो रॉयल फैमिली में नहीं बनती है। बोलता है पर हमें ये पसंद है और ये होने वाली क्वीन ने बनाई है, मेरी मॉम ने उन्हें सिखाई है। तभी जॉन बोलता है क्या आप उसी नॉर्थ कोरियन लड़की की बात कर रहे हैं, क्या आप उसे प्यार करते हैं किंग? ली कहता है सोच समझ के ज़रा बोलिए, वो लड़की क्या कह रहे हैं आप, वो होने वाली क्वीन है और मेरी उनसे एंगेजमेंट होने वाली है। तभी जॉन हंस के कहते हैं मैं तो बस आपकी चिंता कर रहा था। दूसरी तरफ सीक्यूंग प्रिंसेस से मिलने के लिए गया था एक प्रेजेंट दे करके। वो आवाज लगाता है पर प्रिंसेस ने नहीं सुना था। वो देखता है शिन का पैर अपने आप ही नीचे लटक रहा था, तो वो जाकर के धीरे से उसे ऊपर रखने की कोशिश करता है पर शिन ने देख लिया था। वो उसे दूर भगा करके कहती है ये तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो। सीक्यूंग से कहती है तुम चले जाओ। वो खुद ही अपनी हेल्प करने लगती है पैर ऊपर उठाने में। वो गिरने वाली थी तभी सीक्यूंग उसके लिए एक चिड़िया लाया था, वो दिखाने लगता है। कहता है इसके पैर खराब हो गए थे लेकिन इसने हार नहीं मानी और ये ठीक हो चुकी है एक्सरसाइज करके।
तो प्रिंसेस बोलती हैं, तुम क्या मेरा मजाक बनाना चाहते हो? मुझसे कहना चाहती हो मैं एक्सरसाइज करूंगी और कोई मिरेकल हो जाएगा और मैं चलने लगूंगी, क्या तुमने मुझे पागल समझा है? पर सीकिंग तो कहने लगा था ये चिड़िया गाना भी गाती है। वो चिड़िया से कहता है तुम गाना गा के सुनाओ। अब यहाँ पे चिड़िया गाना गाना स्टार्ट कर देती है और शिन उसके गाने पे हंसने लगती है। वो बोलती है चिड़िया से, तुम इस आदमी से तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो। अब वो उस चिड़िया को ले लेती है, उससे बातें करने लगी थी और सीकिंग उसे देखने लगा था। तो प्रिंसेस बोलती हैं, अब क्या मेरा मुंह ही देखते रहोगे, जाओ यहाँ से। वहीं दूसरी तरफ ली जॉन को टाटा बाय बाय कर रहा था, तभी जॉन उससे कहता है आप मेरा गिफ्ट एक्सेप्ट कीजिए। वो वही पेन दे करके उससे कहता है मुझे माफ़ कर दीजिए, बचपन में मैंने इस पेन से गलती कर दी थी। ली कहता है क्या किया था? जॉन कहता है मैंने तुम्हारी पीठ में इसे घुसा दिया था। ली कहता है क्या कहा तुमने, बचपन में तुमने ये पेन मेरे घुसाया था, आखिर तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई किंग के साथ कुछ ऐसा करने की? ली कहता है भले ही तब मैं बच्चा था लेकिन ऐसी गलती मैं दोबारा होने नहीं दूंगा। इस बात से जॉन को इतना बुरा लगता है कि वो स्कूल में जाकर के उस लम्हे को याद करने लगा था जब उसने कहा था कि वही असली किंग है। वो कहता है दिमाग घमंडी किंग को याद दिलाना पड़ेगा कि असली किंग कौन है। वो कहता है पाँच मिलियन इन्हें डोनेट करो और कहो कि किंग का मेमोरियल बनाना है। जैसा इसका दिमाग और आईक्यू है ये कभी समझ नहीं पाएगा कि हमारे जाल में फंस रहा है। अब मैं इसे बताऊंगा असली किंग कौन है। अब आगे मैनेजर ली को बताते हैं जॉन पाँच मिलियन की डोनेशन देना चाहता है। ली कहते हैं हमें भला क्यों? मैनेजर बोलते हैं वो लेट किंग की याद में उनका मेमोरियल उसी जगह बनवाना चाहता है जहां उनकी डेथ हुई थी। ली बोलता है ठीक है एक्सेप्ट कर लो। मैनेजर बोलते हैं क्या वाकई? ली बोलता है वो पैसे दे रहा है तो हम मना क्यों करेंगे। अब मैनेजर जॉन के आदमी को जाकर के कहते हैं आखिर तुम करना क्या चाहते हो? तो वो तो बातों में ही नहीं धमका देते हैं कि तुम्हें मुंह खोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इधर जॉन को पता चलता है कि किंग ने प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया है, तो वो तो खुश होकर कह रहा था मैं तो कह ही रहा था ये कचरा है, बिल्कुल डंप, एक्सेप्ट ही कर लेगा। तो अब डेथ की जगह पे मेमोरियल का काम होना स्टार्ट हो जाता है। अब क्वीन मदर सीक्यूंग के साथ वहाँ पे गई थी, तभी सीक्यूंग को आकर के एक पर्सन एविडेंस देता है और सीक्यूंग काफ़ी गुस्से में हाना के पास आकर के वो एविडेंस रखता है। उससे बोलता है ये किंग की मेमोरियल की साइड पे मिला है। हाना कहती है जहाँ पे किंग मरे थे। सीक्यूंग बोलता है इसके अंदर चारकोल पाउडर और एक स्पेशली डिजाइंड सेल फोन है। जब हाना उसे खोल के देखती है तभी सीक्यूंग बोलता है ये नॉर्थ में बना है, मैं सही कह रहा हूँ ना? हाना हैरान थी। वहीं दूसरी तरफ ली डोंगा से पूछ रहा था सीक्यूंग कहाँ पे है? तो वो बोलता है वो अर्जेंटली मिस किम हाना से मिलने के लिए गए हैं। ली बोलता है भला क्यों, मुझे भी वहाँ पे जाना है। इधर सीक्यूंग हाना से बोल रहा था दो गार्ड जब से तुम्हारे गेट के बाहर खड़े होंगे तो प्लीज़ कोऑपरेट करना। तभी वहाँ पे ली पहुँच जाता है। तभी उस बॉक्स के सामने खड़ी हो गई थी और लीन से पूछ रहा था आखिर तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो? तभी सीक्यूंग वहाँ से चला जाता है और ली हाना से बोल रहा था क्या छुपा रही हो, क्या तुम लोग साथ में बैठ करके चौकोपाई खा रहे थे? तभी हाना सामने से हट जाती है और ली से कहती है ये चारकोल और फ़ोन किंग की डेथ साइट से मिला था। ली उस फ़ोन को उठाता है तो हाना बोलती है बाहर से ये नॉर्थ का लगता है। ली इसके बाद हाना की तरफ देखता है, वो बिल्कुल घबरा चुका था।
वो बोलता है, हमें पहले इन्वेस्टिगेशन करनी होगी, तुम समझ रही हो ना? हाना हाँ बोलती है। ली जा रहा था लेकिन वो साथ में इस मटेरियल को भी अपने साथ ले जाता है। हाना घबरा चुकी थी। वहीं अब हर जगह ये न्यूज़ चलने लगी थी और इस चीज़ से हाना को इनडायरेक्टली जोड़ा जा रहा था। ये न्यूज़ हाना के डैड ने भी देख ली थी और शिन और क्वीन ने भी ये न्यूज़ देख ली थी। शिन तो काफ़ी गुस्से में हाना के पास जाकर के कहती है, तुम्हारा पेट नहीं भरा था कि तुम प्रिंस की वाइफ बन के रह सकती थी, तुम्हें क्वीन बनना था इसलिए तुमने मेरे भाई और भाभी को मरवा दिया और मेरे साथ अच्छा बनने की कोशिश करनी थी मॉम का विश्वास जीतने के लिए। हाना उससे बोलती है, तुम तो खुद अपनी कार ड्राइव करके वहाँ पे गई थी, क्या तुमने नहीं देखा था वहाँ पे कितनी सारी मिलिट्री थी? और मुझे बताओ क्या तुम King से मिली थी? क्या तुमने नॉर्थ के किसी भी पर्सन को वहाँ पे देखा था? अगर देखा था और ये नॉर्थ की गलती है तो मैं पनिशमेंट लेने के लिए तैयार हूँ, पर अगर नहीं तो तुम और मैं दोनों बेवकूफ़ बन रहे हैं, क्योंकि जिसने असलियत में ये किया है वो हम लोगों के ऊपर देख करके हंस रहा होगा। तो शिन बोलती है, I hope कि तुम कोई एक्टिंग ना कर रही हो। वहीं दूसरी तरफ ली जेहा के पास पेपर आए थे नॉर्थ की इन्वेस्टिगेशन के लिए और ली जेहा ने अपनी परमिशन दे दी थी। तभी मैनेजर को दोबारा से जॉन के आदमी का कॉल आने लगता है लेकिन वो रिसीव ही नहीं करते हैं। वहीं मैनेजर अपनी उसी पार्टनर से पूछ रहा था, क्या तुमने प्रिंसेस को संभाल लिया था? वो बोलती है हाँ, वो अपने आप ही कूद गई थी और उसे कुछ भी याद नहीं है। जॉन हंस रहा था उसकी हालत पे। वहीं दूसरी तरफ शिन अपनी मॉम से बोल रही थी, भले ही नॉर्थ इस चीज़ में इन्वॉल्व हो लेकिन मुझे नहीं लगता कि हाना इस चीज़ में इन्वॉल्व है। क्वीन का भी यही मानना था। पीछे से जो म्यूजिक बज रहा था उसे सुन करके वही यादें आने लगती हैं जब जॉन के आदमियों ने उसे पकड़ा था, तो वो उस म्यूजिक को ही बंद करा देती है। वहीं दूसरी तरफ मैनेजर और सीक्यूंग कोर्ट के ट्रायल के लिए गए थे। वहाँ पे ये लोग यही बोल रहे थे, जो स्पेशल ई सेवेंटी चिप इसके अंदर मिली है वो सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ कोरिया के अंदर ही बनाई जाती है। इसका मतलब ये साफ होता है वो सारा इल्ज़ाम हाना के ऊपर डाल रहे थे कि वो एक स्पेशल ऑफिसर है। वो हाना की ट्रायल की मांग करते हैं यहाँ पे। अब जब ये वाली बात लीजिए को पता चलती है तो वो इनसिक्योर होने लगा था, कह रहा था हाना के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी जिम्मेदारी का पल्ला झाड़ने की कोशिश कर रहे हैं हमारे ऊपर इल्जाम लगा करके। तो मैनेजर बोलते हैं आधी गलती तो हमारी भी है, हमें मिस किम हाना को यहाँ नहीं लाना चाहिए था जब वो नॉर्थ से थी। कहते हैं आप कहना चाहते हैं गलती मेरी है, एंगेजमेंट को पब्लिक आप लोगों ने किया था। मैनेजर बोलते हैं मैं शुरुआत से ही King के इस फैसले के खिलाफ था और अब तो इन्वेस्टिगेशन गवर्नमेंट के हाथ में चली गई है, इसलिए हमें कोई ना कोई बलि का बकरा तो चाहिए। कहता है तो आप चाहते हैं कि हाना सेक्रीफाइस करे, भले हमारी इंगेजमेंट अभी नहीं हुई है लेकिन वो मेरी वाइफ बनने वाली है, वो मेरी फैमिली है। कहते हैं पर वो नॉर्थ से हैं और वो उसी तरफ से हैं जिन लोगों ने King को मारा है। अब ली कहता है कि पर अभी भी कुछ भी साबित नहीं हुआ है। तो मैनेजर कहते हैं चाहते हैं कि ऐसा कुछ साबित ना हो क्योंकि आप मिस किम हाना की चिंता करते हैं। इधर हाना अपने खिलाफ न्यूज़ देख करके इमोशनल हो रही थी। तभी गेट से आवाज़ आती है तो हाना कहती है कितनी बार कहूँ मुझे मेरे डैड से बात नहीं करनी है। तभी गेट खोल करके ली अंदर एंटर होता है। वो हाना से कहता है मेरे साथ ड्रिंक करोगी क्या? वो हाना को ले गया था और हाना से कह रहा था मुझे तो वो दिन याद है जब तुम्हारे डैड अंदर घुस आए थे, मैं तो उनसे बहुत डरा था। हाना कह रही थी मेरा तो मन कर रहा था शर्म से उसी गड्ढे में घुस जाऊं। अब ये दोनों अपनी उसी किस के बारे में बात करने लगे थे। तभी ली हाना से बोलता है तुमने क्यों छुपाया? हाना कहती है क्या छुपाया? ली बोलता है उस दिन तुम एविडेंस के सामने क्यों खड़ी हो गई थी? हाना कहती है उसने जानबूझ के नहीं किया था। ली बोलता है पर क्यों? हाना कहती है क्योंकि उस फोन के बाहर का कवर नॉर्थ का था। ली बोलता है सिर्फ बाहर का। हाना कहती है इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा।
हाना बोलती है, वो इन्वेस्टिगेशन में जाना चाहती है सब कुछ क्लियर करने के लिए। तभी ली उससे बोलता है, मैं तुम्हें ट्रस्ट करता हूँ इतना ज़्यादा कि मैं तुम्हें मारने की भी हिम्मत रखता हूँ अगर तुम्हारा इस मामले में कोई भी हाथ निकला, पर मैं वाकई तुम्हें बहुत ट्रस्ट करता हूँ। हाना कहती है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ली हाना की बात पे स्माइल कर देता है और इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। क्या हाना इस केस में फंस जाएगी या फिर ली उसका साथ देगा, ये सब कुछ जानेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।